नमस्कार दोस्तों, Jara Hatke Hindi में आप सभी का स्वागत है। कल से है शारदीय नवरात्रि का आरंभ। आज हम आपको बता रहे हैं कि घर पर आप घट स्थापना कैसे करें। दोस्तों, मान्यता है कि नवरात्रि के नौ दिनों में जो भी देवी माँ की पूजा सच्चे मन से करता है, उसे माँ दोनों हाथों से आशीष भर भर के प्रदान करती है। कहते हैं कि नवरात्रि में माँ दुर्गा की पूजा बहुत ही साज और श्रृंगार और साफ सफाई के साथ करनी चाहिए। रविवार से शारदीय नवरात्रि यानी 15 अक्टूबर से शारदीय नवरात्रि का आरंभ होने जा रहा है। माँ के नौ रूपों की पूजा इन नौ दिनों में की जाती है। इस बार नवरात्रि सबके लिए खुशियां लेकर आए, यही हमारी मनोकामना है। आप सभी को नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं। नवरात्रि के नौ दिन पूरे हर्षोल्लास के साथ मनाए जाते हैं। माँ दुर्गा की पूजा बहुत ही विधि विधान से करनी चाहिए। मान्यता है कि नवरात्रि के नौ दिनों में जो भी देवी माँ की पूजा सच्चे मन से करता है, उसे माँ दोनों हाथों से भर भर के देती है। कहते हैं कि नवरात्रि में माँ दुर्गा की पूजा बहुत ही साज और श्रृंगार के साथ करनी चाहिए। माँ के साथ भक्त को भी खुद भी साफ सफाई से रहना चाहिए, यानी साज संवर कर रहना चाहिए। इसलिए माँ इस दिन खुश भी होती है। आज हम आपको बता रहे हैं कि 15 अक्टूबर से नवरात्रि का आरंभ होने जा रहा है। यदि आप भी अपने घर में घट स्थापना कर रही हैं तो आप इस विधि को जरूर जान लें। घट स्थापना किस प्रकार से करनी है। पहली चीज है, अगर आप अपने घर में घट स्थापना करना चाहते हैं तो सबसे पहले आप अपने पूजा स्थल को एकदम साफ कर लें, यानी आप अपने मंदिर को अच्छे से साफ सुथरा कर लें, सभी मूर्तियों को धो लें। इसके बाद एक मिट्टी का बर्तन लें, उसमें साफ जगह की मिट्टी डालें, फिर उसमें जौ को बोना चाहिए और पानी का छिड़काव करना चाहिए। पूजा स्थल पर कलश स्थापित करें। कलश में आप जल, अक्षत और कुछ सिक्के जरूर डाल के रखें। दोस्तों, कलश पर गोबर का स्वास्तिक अवश्य बनाएं। फिर कलश को मिट्टी के ढक्कन से ढक दें और फिर उस पर चुनरी से बंधा हुआ नारियल स्थापित करें। हो सके तो आप आम के पत्ते जरूर सजाएं। आम के पत्ते आप अपने कलश के ऊपर चारों तरफ से लगा दें। आम के पत्ते पांच से सात होने चाहिए, ध्यान रखें। अगर आप अखंड दीपक जला रहे हैं तो कलश के निकट ही बड़ा सा एक दीपक जलाकर रखें और समय-समय पर उसमें घी डालते रहें। कलश के बगल में ही आटे और रोली से नवग्रह रूप जरूर बनाएं। अब माँ दुर्गा की फोटो या फिर आपके पास मूर्ति है तो आप उस मूर्ति को स्थापित करके आप माँ को चुनरी पहनाएं, उन्हें सोलह श्रृंगार करें, उन्हें फल, मिठाई, फूल अर्पित जरूर करें। आप अपनी इच्छा के अनुसार मिठाई, फल, फूल जरूर। पूजा के बाद दुर्गा सप्तशती का पाठ करें और मन लगाकर उनका पाठ करना चाहिए। उसके बाद माता की आरती करें। इस दौरान आप कवच, अर्गला, कीलक और क्षमा याचना का पाठ करें। अंत में आप आरती करें और इसके बाद जो भी आप प्रसाद चढ़ाएं वह अपने घर में सभी को बांटें। सुबह और शाम माँ की आरती करना ना भूलें, यानी कि आपको सुबह के समय भी माँ की पूजा करनी है और शाम के समय भी माँ की पूजा आरती जरूर करनी है। और ध्यान रहे, आपका जो अखंड ज्योत का दीपक है वो बुझना नहीं चाहिए। आप उसे किसी जालीदार ढक्कन से ढककर रखें ताकि वह बुझ ना पाए और समय समय पर उसमें तेल जरूर डालते रहें। यदि आप बस ये उपाय कर लेते हैं, या छोटा सा आप अपने घर में अखंड दीपक जला लेते हैं, घर में जवारे उगाते हैं और माँ की नौ दिन सेवा करते हैं, तो माँ की कृपा आप पर अपार बरसेगी। माँ आपकी सभी इच्छाएं जरूर पूरी करेंगी। हम भी माँ से यही दुआ करेंगे। उम्मीद करते हैं कि यदि आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। यदि आप चैनल पर नए आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आ, हम आपको इस चैनल पर इसी प्रकार की ज्योतिष, वास्तु और अच्छी धार्मिक जानकारी देते रहते हैं। धन्यवाद।